हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस देखने जा रहे हैं कि आप Parag Parikh mutual fund AMC के जितने भी म्यूचुअल फंड्स हैं उनमें आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इनकी PPFAS की ऑफिशियल ऐप है ये डाउनलोड कर लेनी है। इसको ओपन करने के बाद आपको क्रिएट न्यू फोलियो ऐसा एक बटन है, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपसे आपकी बेसिक डिटेल्स पूछेगा, जैसे कि आपका name, email ID, mobile number और आप किसके लिए अकाउंट खुलवा रहे हो, खुद खुद के लिए तो आप सेल्फ पे क्लिक करेंगे, किसी और के लिए अपने फैमिली मेम्बर के लिए तो आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अपनी सभी डिटेल्स जो है वो फिल कर देता हूँ। तो अपनी बेसिक डिटेल्स को सबमिट करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा जहाँ पे आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है। तो मैंने यहाँ पे अपना पैन नंबर एंटर कर दिया और मैं चेक एलिजिबिलिटी बटन पर क्लिक करूँगा तो ये हमारे पैन को वेरीफाई करेगा और जब हमारा पैन वेरीफाई हो जाए तो हमें ये पूछेगा कि आप किस तरह की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, एसआईपी के थ्रू या लमसम। तो हम एसआईपी अभी सिलेक्ट कर रहे हैं और मैं अपना बैंक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। जब मैं बैंक सिलेक्ट करके आगे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करूँगा, ओके, सो नेक्स्ट स्क्रीन में आपको अपनी स्कीम की डिटेल्स फिल करनी है, यानी आप किस फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड में, लिक्विड फंड में, टैक्स सेवर फंड में। तो मैंने यहाँ पे long term equity fund choose कर लिया है। सिलेक्ट प्लान में मैं डायरेक्ट रखूँगा क्योंकि हम DIRECTLY इन्वेस्ट कर रहे हैं। ओके, सिलेक्ट ऑप्शन में भी हम डायरेक्ट रखेंगे, P P L T E F direct, and broker code में भी हम ए आर एन डायरेक्ट रहने देंगे क्योंकि हम किसी भी म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर या एजेंट के थ्रू इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, हम DIRECTLY इन्वेस्ट कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने अपनी स्कीम की बेसिक डिटेल्स फिल कर दी। नेक्स्ट एप्लीकेशन डिटेल्स वाले सेक्शन में आपको सबसे पहले अपने नेम के इनिशियल्स फिल कर देने हैं, मिस्टर मिस जो भी है उसको फिल करने के बाद आपका नेम ही ऑटोमेटिकली आपके पैन कार्ड से डिटेक्ट करके वहाँ पे शो कर देगा। ओके, सो आगे हम भरेंगे टैक्स स्टेटस। मैं यहाँ पर रेसिडेंट इंडिविजुअल चूज़ कर लेता हूँ। मोड ऑफ होल्डिंग मैं सिंगल रखूँगा। ऑक्यूपेशन में आपका जो भी ऑक्यूपेशन है आप सिलेक्ट करें। ग्रॉस एनुअल इनकम में आप अपनी एनुअल इनकम फिल करें। पैन नंबर ये है ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। फिर आपको डीओबी फिल करनी है। उसके बाद ईमेल भी ये ऑटोमेटिकली उठा लेगा जो हमने जैसे पहले भरी थी। मोबाइल नंबर भी आपको ऑटोमेटिकली शो हो जाएगा। नेक्स्ट आपको अपनी एड्रेस की डिटेल्स फिल कर देनी है जैसे जैसे ये पूछ रहा है। नीचे देखो यहाँ पे लिखा है डेक्लेरेशन ऑन योर पीईपी, मतलब कि आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड तो नहीं हो। तो मैंने यहाँ पे कर दिया नहीं, जी नहीं, मैं पॉलिटिकली एक्सपोज नहीं हूँ। और उसके नीचे पूछ रहा है कि आपकी जो कंट्री है ओरिजिन की वो इंडिया से बाहर है क्या, तो मैंने यहाँ पे कर दिया सिंपली नहीं, नो, हम हिंदुस्तानी हैं, इंडिया के हैं, हम बाहर के नहीं हैं। नेक्स्ट ये आपसे पूछेगा आपकी इन्वेस्टमेंट डिटेल्स।
ओके, सो यहाँ पे सबसे पहले हमसे पूछ रहा है इनिशियल अमाउंट फिल करना है। तो इनिशियल अमाउंट मतलब जो एसआईपी आप शुरू करने वाले हो वो तो आप करोगे ही हर महीने, लेकिन अगर आज के टाइम आपके पास कुछ पैसा पड़ा है लगाने को तो वो इनिशियल अमाउंट में आप भर सकते हो। तो मैंने हज़ार रुपया आज भर दिया, यानी जब मैं इनिशियली उसको शुरू को, जैसे होता है ना हम बैंक अकाउंट जब शुरू करते हैं तो हम कुछ अमाउंट से शुरू करते हैं, फाइव हंड्रेड, थाउजेंड, ठीक है, हमको इनिशियल डिपॉजिट देना पड़ता है। हालांकि यहाँ पे कंपलसरी नहीं है कि आपको इनिशियल अमाउंट देना है, पर मेरे पास हज़ार रुपये अगर पड़ा है आज की डेट में और मैं शुरू में ही लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लगा दूंगा, और जो एसआईपी कटेगी वो तो अगले महीने से कटेगी ही। Okay, so future SIP amount में जो आप एसआईपी आगे से लगवाना चाहते हो, यानी कि हर महीने जो एसआईपी कटेगी वो कितनी कटेगी वो फ्यूचर में जाएगा। फ्रीक्वेंसी में आएगा कि आप किस फ्रीक्वेंसी पे, कितने इंटरवल पे आप एसआईपी डिडक्ट करवाना चाहते हो, मंथली, क्वार्टरली, ठीक है। क्वार्टरली मतलब हर तीन महीने बाद या हर महीने, तो मैंने मंथली कर लिया सिंपली। उसके बाद आ जाता है कि आपकी डेट क्या है एसआईपी करने की, कि आप किस दिन चाहते हो कि आपके बैंक अकाउंट से आपका एसआईपी का अमाउंट जो है वो ऑटोमेटिकली कट जाए, तो वो डेट आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं।
तो नेक्स्ट ये पूछ रहा है कब से कब तक, तो आज अगर जून चल रहा है तो यहाँ पे लिखा आ जाएगा जुलाई से लेकर, और आप कब तक की डेट में डाल दो जो आखिरी साल है 2099 मैंने यहाँ पे के लिए डाल दिया, क्योंकि ओपन एंडेड स्कीम है तो आप कभी भी इसमें से एग्जिट कर सकते हो, तो वो मैटर नहीं करता। फिर हम आ जाते हैं बैंक अकाउंट डिटेल्स पे। तो आप सिंपली अपने यहाँ पे जो बैंक अकाउंट नंबर है, bank name, branch name, branch city, सब कुछ आप आराम से फिल कर दो। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा नॉमिनी डिटेल्स को आपको कैसे फिल करना है। तो देखो नॉमिनी डिटेल्स का मतलब है, नॉमिनी यानी वो पर्सन जो अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके बिहाफ पे वो इस जो इन्वेस्टमेंट है आपकी इसको क्लेम कर सकता है। तो आप तीन चार नॉमिनी अपने बना सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपने एक नॉमिनी बनाया तो आपको उसको हंड्रेड परसेंट जो है अपने अमाउंट का वो बनाना पड़ेगा कि वो क्लेम कर सकता है। अगर आप चाहते हो कि आपके दो नॉमिनी हो, मान लो आपके दो बेटे हैं या दो बेटियां हैं, जो भी है, तो आप उनमें बराबर बांटना चाहते हो तो आप दो नॉमिनी बनाओगे विद फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। समझे आप बात मेरी? तो आपको अगर आप नॉमिनी रख रहे हो पहली चीज़ तो अगर आप किसी नॉमिनी को बना रहे हो, यहाँ पे ऑप्शन है बनाओ चाहे ना बनाओ, अगर आप बना रहे हो तो आपको हंड्रेड परसेंट अपना जो है इन्वेस्टमेंट वो यहाँ पे डिक्लेयर करना पड़ेगा, ठीक है, चाहे एक के नाम करो चाहे दो के नाम करो। और अगर आप नहीं बना रहे हो तो यहाँ पे कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली नॉमिनी परसेंटेज में आप उतना प्रतिशत डाल दोगे जो आप उस नॉमिनी के नाम करना चाहते हो। नेम ऑफ नॉमिनी में उसका नाम, रिलेशनशिप में आपकी उसके साथ जो रिलेशनशिप है यानी वो आपका क्या लगता है वो आप उसमें भरोगे, एंड डीओबी में उसकी सिंपली डेट ऑफ बर्थ आप डाल दोगे। उसके बाद हम आ जाते हैं सिलेक्ट पेमेंट मेथड वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कि आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो या आरटीजीएस नेफ्ट से। तो आरटीजीएस नेफ्ट वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, हम सिंपली नेट बैंकिंग यहाँ पे यूज़ करेंगे।
ओके, सो नेक्स्ट आपको सिंपली अपना नेट बैंकिंग से पेमेंट कर देनी है इनिशियल अमाउंट की। उसके बाद आपको इसी स्क्रीन पर एक मैसेज यहाँ पे दिखाई देगा, स्क्रीन आएगी जिसमें कि लिखा होगा कि आपकी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल है। उसके बाद आपको आपके बैंक की तरफ से सबसे पहले मैसेज आ जाएगा कि आपके पैसे जो भी इनिशियल अमाउंट है वो डिडक्ट हो चुका है, ठीक है। सेकंड मैसेज आपको PPFAS की तरफ से आएगा जिसमें न्यू फोलियो रिक्वेस्ट के लिए आपका सक्सेसफुल सबमिशन हो चुका है। एक चीज़ उन्होंने यहाँ पे लिखी है कि आपको अपने बैंक अकाउंट में आपका biller, auto pay biller setup करना है। ऑटो पे बिलर मतलब आपको अपने बैंक अकाउंट को PPFAS को पैसे डिडक्ट करने के लिए हर महीने अथॉरिटी देनी है। यानी जब PPFAS request करेगा आपके बैंक अकाउंट से हर महीने जो आपने SIP का अमाउंट तय किया है उसको ऑटोमेटिकली डेबिट करने के लिए, तो उसकी अथॉरिटी PPFAS के पास होनी चाहिए। तो वो सेटअप आप कैसे करेंगे?
जब आप गूगल पे सर्च करेंगे कि PPFAS add biller in net banking, तो आपको काफ़ी सारे बैंक्स के आएंगे। तो जैसे मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो, तो देखिए पहला यहाँ पे दिया है SBI net banking के लिए। दूसरा आप ध्यान दीजिए यहाँ पे लिखा है ICICI bank का। थर्ड है कोटक बैंक यहाँ पे दिया है, यहाँ पे एक्सिस बैंक भी दिया है। ओके, तो इस तरीके से इन्होंने काफ़ी सारे बैंक्स के सभी के इन्होंने डाल रखे हैं ट्यूटोरियल। तो हम अपना वो देख लेते हैं कोटक बैंक का। तो कोटक बैंक में जैसे हम क्लिक करेंगे तो उन्होंने पूरी डिटेल बताई है कि आपको कहाँ जाना है, कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है, फिर बिल पे सेक्शन पे जाना है एंड म्यूचुअल फंड सिलेक्ट करना है और बिलर में आपको PPFAS select करना है। यहाँ पे अब आपको सारी डिटेल्स अपनी फिल करनी है। तो ये सब स्टेप्स मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ, ठीक है, मोबाइल ऐप में।
तो यहाँ पे मैं अपनी कोटक बैंक की मोबाइल ऐप पे आ गया हूँ। यहाँ पे मैं ऐड बिलर पे क्लिक करूँगा और ऐड बटन ऊपर आ रहा है उस पर क्लिक कर देंगे। वहाँ पे बिलर का नेम मैं सर्च करूँगा PPFAS mutual fund. तो ये बिलर एक बार हमने सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद ये आपसे आपका पैन नंबर पूछेगा और SRN number जो आपको मैसेज में आया ना, PPFAS की तरफ से आपको एक मैसेज आया है, तो वो SRN number आपको यहाँ फिल कर देना है। ऑटो पे को आप, आप जो निकनेम है आप निकनेम कुछ भी कर दो, ऑटो पे आप येस कर देंगे, ऑटो पे का अमाउंट आप फिल कर देंगे और पेइंग फ्रॉम में आप अपना अकाउंट नंबर चूज़ कर लेंगे, ठीक है। लिमिट आप सेट कर सकते हो कि कितनी मैक्सिमम लिमिट है जो डिडक्ट हो। तो मैंने फॉर एग्जांपल फाइव थाउजेंड डाल दी और उसके बाद मैं ऐड बट ऐड बिलर बटन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं कंफर्म बटन पे क्लिक कर दूंगा।
ओके, सो ये सब करने के बाद आपको दो या तीन दिन में एक ईमेल आएगा PPFAS की तरफ से, जिसमें आपको आपका फोलियो नंबर मिल जाएगा। तो एक बार आपको आपका फोलियो नंबर मिल गया, आप सब डिटेल्स चेक कर लेना, NAV यूनिट्स कितनी अलॉट हुई हैं, सब कुछ। फिर हम अब आते हैं अपनी ऐप पे। अब ऐप में आके आप क्लिक करेंगे ग्रीन वाला जो बटन है हैव अ फोलियो लॉगिन।
तो इसमें आपको सबसे पहले अपना एक लॉगिन क्रिएट करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे, देखो नीचे हैव अ फोलियो करके एक बटन आ रहा है, उस पर मैंने क्लिक किया। यहाँ पे मैं अपना फोलियो नंबर जो ईमेल में आया है वो भरूंगा और जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो हमने एप्लीकेशन करते समय भरा था वो मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा। सेंड ओटीपी बटन पे हम क्लिक करेंगे, मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर फिर एक ओटीपी आएगा जिसको कि मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा। एंड फिर ओटीपी फिल करने के बाद हम वेरीफाई बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो ओटीपी वेरीफाई हो गया। इसके बाद हमको एम पिन बनाना है, तो कुछ भी आप एम पिन बना लीजिए, उसको हमेशा आपको याद रखना है। तो एम पिन आप यहाँ पे कुछ भी अपना डाल दीजिए, जैसे हम भीम ऐप है गूगल पे के लिए अपना एम पिन बनाते हैं ना, उसी तरीके से। और मैं डन बटन पे क्लिक करूँगा। इसके बाद हमको ये लॉगिन पेज पे ले जाएगा जहाँ पे हमारा फोलियो नंबर एंटर करेंगे और जो एम पिन हमने अभी अभी बनाया है उसको मैं एंटर कर दूंगा और मैं सिंपली लॉगिन बटन पर क्लिक करूँगा। उसके बाद ये हमसे एक और बार ऑथेंटिकेशन मांगेगा, जिसको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन हम बोलते हैं या टू फैक्टर वेरिफिकेशन। एक और ओटीपी आएगा, उसके बाद आपसे पूछेगा अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह है तो आप उसको सिक्योरिटी फीचर के लिए अलाउ करें या ना करें। मैंने अलाउ कर दिया ताकि अगली बार से जब मैं ऐप में लॉगिन करूं तो फिंगरप्रिंट से काम चल जाए। फिर हम आते हैं हमारे ऐप के डैशबोर्ड पे। अब यहाँ पे आपका आपको फोलियो मिल जाएगा, यानी कि जो निवेश आपने किया है वो सब आपको यहाँ दिखाई देगा। अगर आपको कोई और निवेश करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो आपको अगर कोई और फोलियो ऐड करना है, किसी और का फोलियो ऐड करना है अपने घर वालों में से किसी का, तो आप सिंपली अपर राइट कॉर्नर में जाके ऐड फोलियो बटन जो आएगा उस पर आप ऐड न्यू फोलियो पे आप क्लिक कर देंगे, किसी और का फोलियो ऐड हो जाएगा। और साइड में जो टैब आ रहा है उस पर क्लिक करके आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि my profile, dashboard, invest more, ठीक है, buy liquid fund, S W P, S T P. तो अगर आपको कोई नया निवेश करना है या आपको सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान चलाना है, ठीक है, आपको अपनी एस I P को मॉडिफाई करना है, तो वो सब काम आप इस ऐप के थ्रू कर पाएंगे। आने वाली वीडियोस में हम डेफिनेटली डिस्कस करेंगे कि आप एस टी पी कैसे लगाएं या एस डब्ल्यू पी कैसे करें, नई एस I P, नया निवेश, वो उन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। अभी हमने सिंपली देखा कि आप पहला अपना पहला इन्वेस्टमेंट, फ्रेश इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं और उसको ट्रैक कैसे कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks a lot for watching. Good bye.